नमस्कार दोस्तों, देखिए अभी पटवारी के फॉर्म भरना शुरू हो चुके हैं और बहुत सारे लोगों ने शायद फॉर्म डाल भी दिए हैं और बहुत से लोग अभी यही सोच रहे हैं कि किस पोस्ट को कहाँ प्रेफरेंस देनी है, किसको फिल करना है, नहीं करना है, क्योंकि 216 या ये समझ सकते हैं कि बहुत सारी पोस्ट हैं, बहुत सारे पोस्ट कोड हैं, किसको पहले डालें, किसको ना डालें, किसको छोड़ दें। तो आज की इस क्लास में या इस वीडियो में हम इसी के ऊपर थोड़ा सा चर्चा करेंगे कि किस पोस्ट को आपको पहले डालना है, किसको छोड़ना है, किसको बाद में भी डालना है या नहीं डालना है, ठीक है। और साथ ही साथ अभी कब तक आप लोगों को फॉर्म अप्लाई कर देना है, कब तक आप लोगों को अपनी आगे की प्रिपरेशन करनी है या बाकी चीज़ें कौन कौन से डॉक्यूमेंट होने चाहिए, नहीं होने चाहिए, रिन्यूअल करवाना वगैरह सारी बातें, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि पाँच तारीख से जब फॉर्म भरना शुरू हो चुके हैं और कुछ लोग अभी तक यही इंतज़ार कर रहे हैं, तो अच्छी बात है। आप लोगों ने बहुत सारी वीडियोस, बहुत सारी अलग अलग जगह अपने दोस्तों से सबसे पूछा भी होगा, सबने शायद अलग अलग बातें बताई होगी। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि कौन से ऐसे लोग हैं जो फॉर्म को फिल कर सकते हैं पटवारी के लिए, क्या-क्या योग्यता है जो आपको चाहिए होती है। तो सबसे पहले आप लोगों को ध्यान ये रखना है कि आपका ग्रेजुएशन पूरा होना चाहिए, मतलब कि आपके जितने भी सेमेस्टर है सब कंप्लीट होने चाहिए। कोई अगर ऐसा सोच रहा है कि मैं लास्ट ईयर में हूँ, मेरा रनिंग चल रहा है और मैं पटवारी का फॉर्म फिल कर दूँ, तो ऐसा नहीं हो पाएगा, क्योंकि पटवारी के नोटिफिकेशन में, रूल बुक में स्पष्ट लिखा हुआ है कि ग्रेजुएशन कंप्लीट चाहिए, ठीक है। फरवरी ऐसा उसके अंदर मैंने कल ही पढ़ा था कि फरवरी माह में उनको जो है रिजल्ट चाहिए। फरवरी माह के जब आप लोगों का ये जो फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट है वहाँ तक आप लोगों का उसका रिजल्ट आ जाना चाहिए। कुछ लोगों की एग्ज़ाम हो गई है कुछ समय पहले, जैसे कि भोज यूनिवर्सिटी और, और अलग सी और भी बहुत सारी ऐसी यूनिवर्सिटी है जिनकी एग्जाम्स तो हो चुकी है पर रिजल्ट नहीं आया है। तो अगर फरवरी तक उनका रिजल्ट आ जाता है, कोई एक डेट फिक्स दी हुई है, उस डेट के पहले अगर आपका रिजल्ट आ जाता है तो आप उस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, वरना फिर आपका फॉर्म या तो फिल नहीं हो पाएगा या फिर रिजेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब बात यह आती है कि क्या अभी हमें ग्रेजुएशन के साथ साथ सीपीसीटी भी चाहिए? हाँ, अगर आपके पास ग्रेजुएशन के साथ सीपीसीटी हो तो बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं हो सीपीसीटी तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि एग्जाम आप बिना सीपीसीटी के भी दे सकते हो, क्वालिफाई हो सकते हो, मेरिट आ सकती है, पर आपके पास सिलेक्ट होने के बाद तीन साल दिए जाएंगे जब आपको सीपीसीटी करना होगा। उन तीन साल में अगर आप सीपीसीटी कंप्लीट नहीं कर पाते हो, उस परीक्षा को पास नहीं कर पाते हो, तो आपको फिर आ, वापस पहुंचा दिया जाएगा, आपको फिर क्वालिफाई या फिर आपको आगे कंटिन्यू नहीं रखा जाएगा। बट अगर आप तीन सालों में सीपीसीटी कंप्लीट कर लेते हो तो आपको कंटिन्यू आपकी जॉब पर रखा जाएगा, ठीक है। ये बात तो वो हो गई कि बहुत सारे लोगों की यही दिक्कत होती है कि उन्हें पूरी बात पता ही नहीं है कि क्या करना है क्या नहीं करना है। खूब बहुत सारे लोग अभी जैसे ही फॉर्म भरना शुरू हुए तब पता चल रहा है उनको कि अच्छा सीपीसीटी नहीं मांगा है क्या, है ना। बहुत से लोगों के फ़ोन भी आते हैं, मैसेजेस भी आते हैं। उसके बाद अगर हम आगे बात करें तो अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है किसी भी किसी भी फील्ड में हो, चाहे वो आप विज्ञान से हो, कला से हो, चाहे आप लोग कॉमर्स से हो, है ना, अलग अलग फील्ड में सब लोग अलग अलग ग्रेजुएशन कर रखा है। तो सबसे पहले मैं बात ये कर लेता हूं कि अगर आपका ग्रेजुएशन है तो आप इस ग्रुप टू सब ग्रुप फोर के कितने ऐसे पोस्ट हैं जिन पर आप अप्लाई कर सकते हो। आपको लग रहा है कि मैं सिर्फ पटवारी बनना चाहता हूं तो पटवारी के लिए ही प्रेफरेंस दूं, तो ये गलत बात है। आप ऐसा मत कीजिए, क्योंकि पटवारी के साथ साथ टोटल 9000 के प्लस आपकी वैकेंसी है, patwari plus group two sub group four की बाकी सारी अगर वैकेंसीज को मिला लिया जाए तो। तो आप अगर केवल पटवारी पटवारी चाहते हो और पटवारी को ही प्रेफरेंस देना चाहते हो तो मेरे हिसाब से ये गलत होगा। या बाकी अगर और भी किसी टीचर्स के अगर आप सुनोगे वीडियो में, देखोगे वीडियो में, तो वो यही कहेंगे कि नहीं, आप सारी ही वीडियो, सारी ही पोस्ट को प्रेफरेंस दें। अगर आपको पटवारी बनना है या पटवारी के लिए ही अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो पटवारी को ऊपर रख लो, बाकी सबको नीचे रखो, ठीक है। मैं अब बात करता हूं सबसे पहले कि आप किन किन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका नॉर्मली सिर्फ ग्रेजुएशन है, उसके साथ आपका ना कोई डिप्लोमा ना कोई डिग्री और कुछ भी नहीं है, आप इतनी पोस्ट के लिए तो अप्लाई कर ही सकते हैं। पटवारी की बात भी करूंगा, बट पहले मैं ये बात कर रहा हूं ग्रेजुएशन लेवल पर जो और भी बहुत सारी पोस्ट हैं आप उनको फिल कर सकते हो। ये सारे के सारे मैंने यहाँ पर जो लिख रखे हैं ये है हमारे पोस्ट कोड। कोड दिया होता है, हर एक पोस्ट का एक कोड है, जैसे कि ये चौथा कोड है, पांचवा कोड है, बीसवां कोड है, बाईसवां कोड है, एक सौ तैंतीसवां कोड है। ये सारे के सारे पोस्ट कोड हैं। और सर इन पोस्ट कोड के सामने इस वैकेंसी का नाम लिखा हुआ है कि भैया सहायक संपरिक। ये सहायक संपरिक एक आपकी पोस्ट है जिसमें टोटल एक सौ उनचास पद हैं। वैसे ही सर सहायक संपरिक है जो कि पचपन पद हैं। ये एक ही पोस्ट के दो दो बार जब नाम दिए जाते हैं ना, तो इसका मतलब यही समझिएगा कि दो बार अलग अलग वैकेंसी आई हुई है, है ना। संपरिक, सहायक संपरिक, और यहां भी सहायक संपरिक लिखा हुआ है, मतलब ये दो बार वैकेंसी हो सकता है। पिछली बार की पिछली बार की कोई वैकेंसी होगी जो छूट गई होगी, इस बार दिया गया है, या अलग अलग पोस्ट इनके भी अंतर्गत होती है। तो इसलिए जैसे कि आप यहां देखेंगे तो ये देखो कनिष्ठ विपणन पर्यवेक्षक, ये एक दो तीन चार बार आप लोगों को और पांच बार आप लोगों को दिखने को मिल रही है कनिष्ठ विपणन पर्यवेक्षक, कनिष्ठ विपणन पर्यवेक्षक। तो अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हो तो टोटल इन सब पोस्ट को डालिएगा 111, 115, 116, 120। अब बात ये आती है कि सर पोस्ट प्रेफरेंस में सबसे ऊपर क्या रखें, तो सबसे ऊपर अगर आप केवल पटवारी भी बनना चाहते हो तो सबसे ऊपर मान लीजिए कि आप इंदौर जिले से हैं, तो आप इंदौर जिलों को अपना जो गृह जिला है उसको तो सबसे ऊपर रख लो। आप अगर इंदौर से हैं या भोपाल से हैं मान लीजिए, है ना, तो भोपाल आप सबसे ऊपर रख लीजिए, आपका जो मेन, आपका गृह जिला, आपका जो जिला है मेन। उसके साथ आसपास के और कोई जिले जो आपके होते हैं, जैसे कि आपका मान लीजिए कि आपको भोपाल से बहुत ज़्यादा दूर इंदौर नहीं लग रहा है, आपको उज्जैन नहीं लग रहा है, है ना, या फिर आप लोगों को और भी इसके आसपास के जिले ले लीजिए, आपको लगता है कि नहीं मुझे रीवा भी जाना है, मुझे सतना भी जाना है, आप वहां भी जा सकते हो। तो भोपाल तो पहले सिलेक्ट कर लो, प्रेफरेंस सबसे पहले भोपाल, फिर उसके बाद आपके आसपास, मतलब सभी लोग भोपाल मत कीजिएगा, अपने अपना जिला। अगर आप झाबुआ जिले से तो झाबुआ सेलेक्ट कीजिए, आप रीवा जिले से तो रीवा सेलेक्ट कीजिए, अगर आप इंदौर जिले से तो इंदौर सेलेक्ट कीजिए। पहले खुद का जिला सेलेक्ट कर लो और बाद में उसके आसपास के जिले। अब बात यह आती है सर कि पोस्ट तो हमारे जिले की कम है सर, उस जिले की ज्यादा पोस्ट है तो उनको क्यों नहीं करें। देखिए पोस्ट आप लोगों की जहां ज्यादा है, जाहिर सी बात है लोग वहां ज्यादा ही जाएंगे। आपको ऐसा लगता है क्या कि आपको अकेले को पता है कि वहां पर 300 पोस्ट है, 500 पोस्ट है? सभी को पता है कि किस जिले की कितनी पोस्ट है। तो पोस्ट देखकर अगर आप ये सोचो कि मैं उस जिले में पहले प्रेफरेंस दे दूं फिर बाद में मेरा जिला ले लूंगा, तो ऐसा तो हर बंदा करेगा, हर बंदा करने वाला है। आपको बस दो काम करने हैं। अगर आप ऐसा भी करते हो तो गलत नहीं होगा, बट सोचिए पोस्ट के साथ साथ आपको अपना जिला, क्योंकि मान लीजिए कि आपने पोस्ट प्रेफरेंस दे दिया कोई और और आपको कोई और जिला मिल गया, तो आज तो आप खुश हो जाएंगे कि मेरी नौकरी लग गई, बट आप चार साल बाद पांच साल बाद अगर चाहेंगे कि यार मेरा तो मुझे जिला मिल जाता अगर मैं पोस्ट प्रेफरेंस सही दे देता तो, तो फिर वो नहीं हो पाएगा, है ना। क्योंकि पहली बात तो ये समझ लीजिए कि हर एक जिले की अलग अलग आप लोगों की कट ऑफ बननी है और हर एक पोस्ट की भी अलग अलग कट ऑफ बननी है। मान लीजिए आप लोगों के किसी एग्जाम में 98 नंबर आ गए, है ना, ये एक उदाहरण ले रहा हूं, 200 में से 100 में से मत समझिएगा, एक उदाहरण समझो कि अगर मान लीजिए कि आपके 98 नंबर आ गए और किसी लड़के के आ गए 99 नंबर, ठीक है, अब आपके हैं 99 नंबर, आप ये वाला है, आपके हैं 98 नंबर और किसी के हैं 99 नंबर। अगर आपने पोस्ट जो प्रेफरेंस दी है, अगर उसमें आप लोगों ने मान लीजिए कि कोई ऐसा जिला सिलेक्ट किया है जिसकी कट ऑफ गई है 97 या 98, तो आप लोगों का काम बन जाना है, ठीक है। या मान लीजिए कि 99 गई है, तो आप लोग कहेंगे कि भैया अगर 99 आप लोगों की अगर उस जिले की जो कट ऑफ है वो गई है तो इसका सिलेक्शन हो जाएगा अगर इसने उस जिले का प्रेफरेंस दिया होगा, अगर उस जिले को इसने सेलेक्ट किया होगा। बट मान लीजिए कि आपने, चलो मैं फिर से ही समझाता हूं इसको, इसके लिए इसके लिए मैं अलग से एक स्लाइड ले लेता हूं, है ना। चलिए हर एक चीज की बात करेंगे, फिलहाल जिलों के साथ साथ आप लोगों के एक नंबर की भी बात करते हैं। मान लीजिए कि आपके अभी मैं 98 99 पर था ना, यही ले लीजिए, ये है 98 और ये है 99, है ना। इसमें बहुत सारे लोग कंफ्यूज्ड हैं, ये हैं आप और ये कोई अलग बंदा है। आपके नंबर आए हैं 98 और और किसी लड़के के आए हैं 99। मान लीजिए कि भैया रीवा जिला एक ऐसा जिला है जिसकी कट ऑफ जो है वो 98 तक गई।
ठीक है, और या फिर 97 तक गई, 97 आप लोगों की रीवा जिले की जिले की कट ऑफ गई है, तो जाहिर सी बात है आपके तो 98 नंबर है, आपका तो सिलेक्शन होना ही चाहिए। बट अगर आपने रीवा को प्रेफरेंस में दिया ही नहीं, रीवा को आपने सिलेक्ट ही नहीं किया, तो फिर आपका वहां पर चयन होगा ही नहीं। आप लोगों को जब मेरिट आएगी और ऐसा लगेगा कि यार मेरा तो नंबर कट ऑफ से ज्यादा था, फिर मेरा सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ, क्योंकि आप लोग इसको प्रेफरेंस नहीं दे रहे हो। इसलिए आपको हर जिले को प्रेफरेंस देना है। अगर आप पटवारी भी बन रहे हो तो पटवारी के इक्यावन बावन टोटल जिलों को सिलेक्ट करना है। अगर आप लोग पटवारी के साथ साथ चाहते हो कि मुझे इनमें भी देना है, इनको भी दोना यार, कोई लिमिट थोड़ी है वहां पर। और आप ऐसा मत सोचिए कि मेरे अच्छे नंबर आ जाएंगे तो मुझे ऊपर ऊपर के मिल जाएंगे, नीचे नीचे के मिल जाएंगे, क्योंकि अभी नंबर आने का कोई कुछ नहीं कह सकता। हो सकता है आपके बहुत अच्छे नंबर आ जाए और आपने जो पहला दूसरे प्रेफरेंस दिया वही आपका बन जाए। हो सकता है कि आपका नीचे से दूसरा तीसरे नंबर पर आ जाए, कुछ भी हो सकता है। उसके अलावा ऐसा भी तो हो सकता है कि आप अलग अलग पोस्ट को देते हो, अलग अलग पोस्ट की अलग अलग कट ऑफ बनती है, तो आपका एक से ज्यादा पोस्ट में सिलेक्शन हो जाए, क्वालिफाई हो जाए आप। मान लीजिए कि आप यहाँ पर कनिष्ठ विपणन पर्यवेक्षक के लिए भी सिलेक्ट हो गए, आप हाउस मास्टर के लिए भी सिलेक्ट हो गए, आप सहायक विस्तार अधिकारी के लिए भी सिलेक्ट हो गए, ऐसा भी तो हो सकता है। तो आपकी इच्छा हो आप वहां पर जा सकते हो, उसके बाद उसको छोड़ सकते हो, बाकी की चीजों को ये वेटिंग वालों को मिल सकती है। तो बहुत सारी चीजें हैं कि आप लोगों को सारी की सारी पोस्ट देनी है। ये जो यहाँ पर लगभग 16-17 मैंने पोस्ट लिख रखी है, गिन लेते हैं, 3 3 6 3 9 3 12 13 14 15 16 और एक 17। ये 17 ऐसी पोस्ट है जिसमें हर ग्रेजुएशन वाला भर सकता है, उसके पास सिर्फ ग्रेजुएशन होना चाहिए, उसके अलावा कुछ नहीं मांगा है, सिर्फ ग्रेजुएशन है तो आप इतने पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट तो 153 और 154 नंबर की पोस्ट को देखिए, सहायक विस्तार अधिकारी, जिसमें आठ सौ, 508 पद और 511 पद हैं सहायक विस्तार अधिकारी के। बहुत इंपॉर्टेंट, ये वाला तो सभी लोग सिलेक्ट करेंगे ही करेंगे, आपको भी करना है, बस प्रेफरेंस का ध्यान रखिए। आप ऐसा भी कर सकते हो, आपको पटवारी बनना है तो पटवारी अपना पहला जिला डाल दिया, फिर आपने अपने आसपास के जो एक दो जिले थे, 5 जिले थे वो डाल दिए, फिर इन पोस्ट को ले लो, फिर उसके बाद पटवारी के सारे के सारे डाल देना। अगर आपको चाहिए कि मुझे पटवारी तो बनना है पर मेरे ही जिले में बनना है, मुझे और किसी जिले में नहीं जाना, मेरे को मेरा ही जिला मिल जाए, घर परिवार वालों के साथ सुखी शांति से बिताएंगे जीवन, तो अपना जिला पहले डाल दो, आसपास का जिला पहले डाल दो, फिर ये वाले डाल दो सारे के सारे, और फिर वो पटवारी के सारे के सारे जिले डाल दीजिएगा। मतलब ऐसा भी कर सकते हो, एक ये डाल दिया, एक पटवारी डाल दिया, एक ये डाल दिया, एक पटवारी डाल दिया, चार ये डाल दिए, फिर पटवारी के चार जिले डाल दिए, कुछ भी कर सकते हो आप। अभी पोस्ट का कोड इसीलिए दिया गया है कि आप अपना सीक्वेंस जो एक प्रेफरेंस होता है वो जमा ले कि सबसे पहले मैंने 4 को दिया, फिर 111 को, फिर 134 को, है ना। यही जरूरी नहीं है कि यही डालना है, पोस्ट के हिसाब से, अपने नजदीकी जिलों के हिसाब से, और उस जिले में कितनी पोस्ट हैं उसके हिसाब से भी डाल सकते हो। जैसे पटवारी की हर एक पोस्ट अलग अलग जिले वाइज है, है ना। तो ये ध्यान में आएगा ना कि आप लोगों को प्रेफरेंस देना जरूरी है, वरना कट ऑफ से ज़्यादा भी नंबर रहे तो भी आपका वहां सिलेक्शन नहीं होगा। हर जिले को सिलेक्ट करो, मैं तो कहता हूं डाल दो सब में, क्या दिक्कत है, कोई लिमिट थोड़ी है कि आपको कोई नुकसान भी नहीं होना है उसका। आप एक से ज़्यादा पद पे भी क्वालिफाई हो सकते हो। आपकी इच्छा हो गई कि मुझे तो यार ये सहायक अधिक विस्तार अधिकारी की अच्छी सैलरी है, मेरे को तो इधर करनी उधर नहीं करनी, पटवारी में इधर कर लेना। तो भाई साहब ये आपके ऊपर है, तब की बात अलग है। पहले आप लोग इसको, क्योंकि यही लास्ट मौका है, यहीं पर आप जो पोस्ट प्रेफरेंस करोगे उसके बाद आप लोग कुछ नहीं कर सकते। मान लीजिए कि आपका पटवारी पे नहीं हुआ <clears throat> और मैंने पीछे जो बताई है आपको सोलह सत्रह पोस्ट, उसमें से किसी एक पर हो गया तो आप उस पर करने वाले हैं फिर जॉब, क्योंकि यहाँ पर अभी कोई डिसाइडेड नहीं है कि आपको किसके लिए कौन सी जॉब कब मिल जाए, क्योंकि इतने सारे वैकेंसीज हैं, इतने सारे लोग हैं फॉर्म भरने वाले, तो सारे ही डालना। सबसे बड़ी बात यह है पटवारी बनना या फिर ये सहायक <clears throat> जो मैं बता रहा था अभी आप लोगों को कि सहायक विस्तार अधिकारी या फिर पर्यवेक्षक, विपणन पर्यवेक्षक, सबसे बड़ी बात तो ये है कि हमें एक सरकारी नौकरी चाहिए, क्योंकि काफ़ी समय से हमारे एक सरकारी नौकरी की हम इंतजार कर रहे हैं। तो आप अगर ये सोचते हो कि मैं थोड़ा सा बड़ा बन जाऊं, मैं पट, पटवारी के भी जो बावन जिले हैं उनमें से मैं दस जिले ही डाल दूं मेरे आसपास के, मेरे को बाकी के नहीं डालना, तो ये गलत होगा। क्योंकि आप मान लीजिए कि इन दस जिलों की जो कट ऑफ है उसमें अगर भगवान ना करे और आपका नाम नहीं आया, मतलब आपके नंबर इतने नहीं थे कि इसकी कट ऑफ गई, तो फिर आप बाहर ही हो जाएंगे। पर अगर मान लीजिए कि आपने ग्यारहवें नंबर का मेरे कहने पर कोई जिला डाल दिया और उसकी कट ऑफ आपके नंबर से कम है, तो फिर आप वहां सिलेक्ट हो जाएंगे। तो पटवारी बनना आपका सपना है तो वो वहां भी सिलेक्ट हो सकता है, आप वहां भी जा सकते हो। तो बस ध्यान ये रखना, डालने सारे ही हैं। ये वो हैं जिसमें आप बिना ग्रेजुएशन के अलावा बिना और किसी चीज के, कोई डिप्लोमा कोई डिग्री नहीं भी है, कोई अलग से कोई चीज नहीं भी है, तो भी आप इन सत्रह पोस्ट के लिए तो अप्लाई कर ही सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर आप चौथे नंबर की पोस्ट सहायक संपर्क, जो कि कुल एक सौ उनचास पद हैं। वैसे ही आप यहाँ पर किसी में पचपन, दो, एक, अच्छा ये दो एक वालों को भी डालना, ठीक है, पर यह जरूर देखना कि अगर आप एसटी कैटेगरी से हैं तो एसटी की वहां पर कोई है कि नहीं है वैकेंसी, अगर आप ओबीसी से हैं तो ओबीसी की वैकेंसी है कि नहीं। अपनी जो रूल बुक है ग्रुप टू सब ग्रुप फोर की, वो ओपन करके थोड़ी सी मेहनत कर लेना, क्योंकि करना ही पड़ेगी। और घर से पूरी एक लिस्ट बना के जाना अगर आप किसी के पास फॉर्म फिल करवाने के लिए जा रहे हो तो, क्योंकि देखो एमपी ऑनलाइन वाले हर बंदे इतने फ्री नहीं होते हैं कि वो आपको इतना समय देंगे कि आप वहां पर दो सौ की दो सौ पोस्ट को एक साथ खोलो, एक एक चेक करो। इसलिए घर से आप आराम से अभी बैठो, आराम से एक दो दिन और ले लो, ज़्यादा भी लेट मत होना, एक दिन और ले लो और आप सारे के सारे पोस्ट को लिख लो कि मेरे को सबसे पहले मेरा जिला देना है, उसके पास मेरा पास वाला जिला देना है, फिर मुझे ये देना है, फिर मुझे ये देना है। तो सारे ही एक सीक्वेंस में जमा लो, सब के सब जमा लो।
और सारे ही जमाने के बाद फिर एमपी ऑनलाइन वाले के पास जाना और सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से चेक करना, क्योंकि अगर एक बार गलती हो जाए तो आप देख ही रहे हैं कि एक बार गलती की सज़ा आप लोगों को अपनी जॉब से हाथ धोना पड़ सकता है। तो गलती बिल्कुल मत होने देना। भले ही वो कह दे कि आधे घंटे बाद आना तो आप एक घंटे बाद जाना, पर बैठना पूरा और चेक पूरा अच्छे से करना। अगर आपका रोजगार पंजीयन एक्सपायर हो चुका है तो उसको रिन्यूअल करवा के फिर आप लोग फॉर्म डालें। अगर आप लोगों का एक्सपायर होने वाला है तो उसको रिन्यूअल करवा लीजिएगा और सारे डॉक्यूमेंट को आप वेरीफाइड करके एक जैसी चीज़ें रखिएगा, ठीक है, क्योंकि बाद में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती है। अब बात यह आती है कि सर इसके अलावा मान लीजिए कि आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनके पास सर ग्रेजुएशन के साथ साथ कोई डिप्लोमा है, सीपीसीटी है, डीजी डीसीए है, पीजीडीसीए है, या और कोई डिप्लोमा है या और कोई डिग्री है सर, साथ में एक पोस्ट ग्रेजुएशन है या और कुछ है, तो आप ये सत्रह तो डाल ही सकते हो, साथ ही साथ और भी आपके लिए द्वार खुले हुए हैं, आप वो भी डाल सकते हो। बस आपको यही करना है कि रूल बुक में जाके चेक करना है कि आप किस में डाल सकते हो। जैसे कि मैं आपको कुछ बताता हूं, जैसे कि ये है आपकी चौथे नंबर की आपकी पोस्ट कोड है और ये सीधी भर्ती है, सहायक संपरिक, कुल एक सौ उनचास इसमें पद हैं। अब सबसे पहले आप एक सौ उनचास नहीं, आप ये देखो कि आपके कितने हैं। अगर आप एससी कैटेगरी से हैं और अगर आप एक पुरुष हैं तो आपके लिए भैया तेरह पोस्ट हैं। अगर भूतपूर्व सैनिक है तो एक है, संविदा वाले हैं तो तीन है, मतलब ये टोटल मिला के आपके छब्बीस पोस्ट हो रही है, ठीक है। तो ऐसा समझना कि आप अगर ईडब्ल्यूएस से हैं तो भैया आप अगर पुरुष है महिला है कितनी पोस्ट है यहां देखना, वो एक सौ उनपचास दिखेगा, दिखने में बड़ा लगता है, अंदर हमारी कम पोस्ट होती है। अगर आप जैसे कि मान लीजिए अनारक्षित वर्ग से हैं, उन्नीस पोस्ट आपकी हैं अगर कोई लड़का है तो, है ना, अगर कोई महिला है तो उनकी नौ पोस्ट है। वैसे ही यहाँ पर आप लोगों को हर एक की दिखेगी। ओबीसी वाले हैं कोई तो ओबीसी की आपको नौ पोस्ट दिखेगी महिलाओं की। तो ये वाली पोस्ट होती है मेन। तो पोस्ट को देखें, अपने आसपास के जिले को देखें, उसके बाद प्रेफरेंस दें। सैलरी भी बड़ी मायने रखती है कि सर सैलरी कितनी क्या है, ठीक है। सातवें वेतनमान में लेवल छः और आप लोगों की जो सैलरी है वो पच्चीस हज़ार तीन सौ से अस्सी हज़ार पाँच सौ तक की रहने वाली है। तो सैलरी भी बहुत इंपॉर्टेंट रहती है, सैलरी बहुत ज़्यादा लोगों को आकर्षित करती है। यहाँ पर योग्यता रहती है कि मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से कला स्लैश विज्ञान या वाणिज्य में स्नातक। अब आप लोगों को जिनकी मैं बात कर रहा था कि आप इसके अलावा भी किसी में फॉर्म डाल सकते हो, तो वहां पर ऐसा लिखा हुआ है, वन नंबर में ये है, टू नंबर में दिया होगा भैया कि आपका जो है स्नातकोत्तर हो, और स्नातकोत्तर में भी ऐसा दे दिया होगा कि स्नातकोत्तर आपका सिक्सटी परसेंट से ज्यादा में हो, मतलब आपके स्नातकोत्तर में जो नंबर हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन में जो आप पास हुए हैं वो आप फर्स्ट डिवीजन से हुए हैं, सेकंड डिवीजन से हुए हैं, तो वो भी नीचे दिया रहता है। अब मान लीजिए स्नातकोत्तर में सिक्सटी डिग्री है और फिर नीचे लिख दिया या, या फिर या की जगह I think मुझे लगता है अथवा लिखा होगा, अथवा। तो अथवा का मतलब है कि या तो इस अथवा के ऊपर वाली चीज का होना या फिर इस अथवा के नीचे वाली चीज का होना। मान लीजिए अगर स्नातक में आपके सिक्सटी परसेंट नहीं है तो स्नातकोत्तर के साथ क्या कहेगा वो कि स्नातकोत्तर अगर आपकी 60% नहीं है और कुछ सेकंड डिवीजन में आप पास हुए हैं तो स्नातकोत्तर के साथ फिर आप लोगों का क्या होना चाहिए, एक डिप्लोमा होना चाहिए, ऐसा कह देगा। तो अगर आपके पास कोई डिप्लोमा है तो भी आप प्रीफर इसको कर सकते हो, सिलेक्ट कर सकते हो, ये भी आपके काम की चीज है। तो आप अपना जो योग्यता है उस हिसाब से फॉर्म भरिएगा। मैंने अभी जो सत्रह पोस्ट बताई है वो सभी लोगों के लिए बताई है कि जो नॉर्मली ग्रेजुएशन भी है, जिनका और कुछ नहीं है, तो वो इन सत्रह पोस्ट में तो अप्लाई कर ही सकता है, ठीक है। और सत्रह पोस्ट के साथ साथ वो आपके बावन जिले जो आप लोगों के पटवारी वाले हैं उसमें आप कर सकते हैं, ठीक है। अब जैसे कि आगे बढ़ते हैं, इसको रहने देता हूं, कुछ लोगों को पीडीएफ बाद में मिल जाएगी ना तो देख लेना आप लोग। जैसे कि ये देखिए, इसमें पचपन पद हैं, सेम है ये भी, सहायक संपरीक्षक इसके पचपन पद हैं, ये भी आप लोगों की पच्चीस हजार तीन सौ से अस्सी हजार पाँच सौ तक। और इसमें भी कला विज्ञान वाणिज्य में स्नातक, मतलब किसी भी एक में, कला में हो, विज्ञान में हो, वाणिज्य में हो, आपको सिर्फ ग्रेजुएशन होना चाहिए आपका, ठीक है। जैसे कि यहां पर देखा आपने पांच पद हैं इसके। अब ये पांच पद देखकर आप सोचो कि मैं तो इसमें डालू ही ना, तो भाई डाल देना अगर आपका हो कोई तो। जैसे कि मान लीजिए आप एससी के हैं, आपका एक पद है तो एक पद वो किसी ना किसी को तो मिलेगा ना, हो सकता है वो आप हो, तो डालना जरूर, भले ही लास्ट में डाल देना पर डाल देना, ठीक है। एक पद दो पद ये देखकर ना डालू ऐसा मत सोचिएगा, सब में ही डाल देना, ठीक है। अब मैं बात करता हूं कुछ ऐसी पोस्ट की जो बहुत अच्छी खासी है। जैसे कि ये देखो पाँच सौ आठ पोस्ट है सहायक विकास विस्तार अधिकारी की, और इसके लिए नॉर्मली हमें सिर्फ स्नातक मांगा है, सिर्फ ग्रेजुएशन मांगा है, साथ में कुछ नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं। पांच सौ आठ पोस्ट है, बहुत। और देखो जहां पर ज्यादा पोस्ट है ना वहां ज्यादा लोग पहुंचेंगे तो वहां ज्यादा कट ऑफ भी जाने की आशंका है, पर ऐसा सोचकर हम वहां जाए भी नहीं, यह भी गलत होगा। तो जाना भी है आप लोगों को, इसको प्रेफरेंस देना भी है आप लोगों को, ठीक है। और वैसे ही अगर मैं अगली बात करूं तो सेम ये भी है पाँच सौ ग्यारह पोस्ट के लिए, इस बस इनका पोस्ट कोड ध्यान रखिएगा, ठीक है। पोस्ट कोड का प्रेफरेंस ध्यान रखिएगा। आप जब फॉर्म फिल करने जाएंगे तो एक साइड आपको बॉक्स में दिखेगा आपने कौन सा पोस्ट कोड लिया है। पाँच सौ चौदह पहले लिया है, फिर पाँच सौ तेरह लिया है, तो पहले पाँच सौ चौदह के लिए फिर पाँच सौ तेरह के लिए आप लोगों का जो कट ऑफ होगा वो देखा जाएगा। एक से ज्यादा में भी आप सिलेक्ट हो सकते हो, क्वालिफाई हो सकते हो, है ना। अब देखिए ये हैं भैया आप लोगों की पटवारी एग्जाम्स के लिए। तो पटवारी के लिए मैं पहले ही बता चुका हूं कि हर एक जिले की अलग अलग पद आपको देखने को मिलेंगे। जैसे रायसेन है तो एक सौ तीस, राजगढ़ है तो दो सौ बारह, विदिशा है तो एक सौ पंद्रह, और अलग अलग जिले हैं। अब कुछ लोग सोचते हैं कि सर पटवारी के लिए भी ना जहां ज्यादा पोस्ट है वहां पर हम अप्लाई करें, तो ऐसा मत करो। पटवारी के लिए आप सारे ही जिले कर देना सिलेक्ट, बट पहले अपना जिला खुद ले लो, क्योंकि हर बंदा चाहता है कि वो खुद के जिले में पहले जाए। खुद के जिले में जैसे ही वो पहले आपका चला जाएगा उसके बाद वो फिर आगे की तरफ दूसरा जिला, पास वाला जिला और पास वाला जा सकता है, ठीक है। तो ऐसे ही आप लोग आगे के जिले को भी सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि आपने देखा कि यहाँ पर बैतूल में सर दो सौ उनतीस पद हैं, और दो सौ उनतीस में से अगर मान लो कि आप भूतपूर्व सैनिक में कोई महिला है और जिसकी जीरो पोस्ट है, तो आप ऐसे को भी सिलेक्ट मत करना प्रेफरेंस में, क्योंकि यहाँ पर आपका है ही नहीं तो आपको मिलेगा भी नहीं।
जैसे कि अलग अलग जगह में अलग अलग बात कर रहा हूं, यहाँ सिर्फ भूतपूर्व सैनिक की बात नहीं कर रहा हूं, आप अलग अलग जगह कहीं भी देख सकते हो। जैसे कि ये देखिए भूतपूर्व सैनिक यहाँ पर जीरो पोस्ट है, ये देखो एसटी की कोई पोस्ट ही नहीं है विदिशा में, एसटी की भूतपूर्व सैनिक की कोई भी पोस्ट ही नहीं है, जीरो लिखा हुआ है। तो भैया यहाँ कोई भूतपूर्व सैनिक पोस्ट कोई करेगा ही नहीं ना अप्लाई, और कोई करेगा तो भी उसको मिलेगा नहीं क्योंकि पोस्ट ही नहीं है। आप ओबीसी से हैं और ओबीसी की कोई ऐसी जगह पोस्ट मत करिएगा। मैंने जो सत्रह वैकेंसीज पहले बताई है कि नॉर्मली कोई भी ग्रेजुएशन वाला भर सकता है, तो पहले अपनी पोस्ट देख लेना, जहां एक पोस्ट है, दो पोस्ट है, पांच पोस्ट है, तो आपकी कैटेगरी की वहां कोई पोस्ट है भी कि नहीं, अगर नहीं है तो फिर आप छोड़ सकते हो, ठीक है, बाकी आप भर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर कुछ लोग इसके ऊपर वैल्यू टूट पड़ेंगे, जैसे कि ये देखो सिवनी में दो सौ बयासी है, यहाँ दो सौ पचासी है, छिंदवाड़ा और सिवनी में है ना, यहाँ पर ज़्यादातर वैकेंसीज है तो ज़्यादा लोग यहाँ पर डेफिनेटली अप्लाई करेंगे। पर मेरा और हर एक बंदे को यही सुझाव रहेगा कि आप सारे ही जिले डालिएगा, किसी में कोई भी नुकसान नहीं है। ये देखो सबसे ज़्यादा तीन सौ पंचानवे पोस्ट है भैया रीवा की, रीवा जिला के लिए तीन सौ पंचानवे पोस्ट है, और यहाँ देखा हमने बालाघाट के लिए तीन सौ बावन है, तो आप इनको भी डालिएगा। प्रेफरेंस सबसे महत्वपूर्ण रहता है, ये लास्ट एंड फास्ट आप लोगों का होने वाला है, इसके बाद आपसे कोई नहीं पूछने वाला कि आपको कौन सा जिला चाहिए, यही आप लोगों से पूछा जा रहा है, इसलिए सारी बातें ध्यान रखना। और पोस्ट प्रेफरेंस का बड़ा महत्वपूर्ण रोल है, वो ध्यान रखना। आप एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए भी अप्लाई हो सकते हो, जिले, हर जिले की अलग अलग पोस्ट बनेगी, इसलिए ऐसा मत सोचिएगा कि जहां ज़्यादा पोस्ट है उसकी कट ऑफ ज़्यादा जाएगी या कम जाएगी, ऐसा कुछ भी। आपके नंबर डिपेंड करते हैं कितने आ रहे हैं। अगर आपने प्रेफरेंस ही नहीं दिया है किसी को तो फिर आप भले ही उस कट ऑफ से ज़्यादा नंबर लेके आ रहे हो, आपका सिलेक्शन वहां नहीं होगा। आप फिर बाद में ये मत कहना कि भाई साहब मेरे तो यार एक सौ साठ नंबर थे और कट ऑफ एक सौ पचास पर गई तो मेरा सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ, क्योंकि आपने उस पोस्ट के लिए प्रेफरेंस नहीं दिया या आपने उस जिले के लिए प्रेफरेंस नहीं दिया था। इसलिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप हर जिले को सिलेक्ट करो, पहले आपको जो चाहिए वो ले लो। जैसे कि आपको मेरा, जैसे कि मान लीजिए मुझे फॉर्म अप्लाई करना है तो मेरा जो पहला जिला है, मेरा होम टाउन है या मेरा जो गृह जिला है, मैं पहले उसको सिलेक्ट करूंगा। फिर मेरे आसपास के चार पांच जिले जो होते हैं मैं उनको सिलेक्ट कर लूंगा। फिर उसके बाद मैंने देख लिया कि भैया ज़्यादा पोस्ट किस हिसाब से है, या मैं वहाँ चला गया। मुझे लगा कि नहीं, मुझे पटवारी को अब थोड़ा स्किप करना चाहिए, मुझे बाकी जो कृषि विस्तारक अधिकारी और बाकी चीज़ें जो है, सहायक विस्तारक अधिकारी कुछ पढ़ा था ना हमने, वहाँ पर मुझे वो वाली पोस्ट को सिलेक्ट करना है, मैं उसको करके आ गया। फिर मैं वापस पटवारी पर आ गया, फिर मैं यहाँ इन ग्रुप टू सब ग्रुप फोर की अलग पोस्ट जो है उसको सिलेक्ट कर लिया। मतलब खिचड़ी भी बना सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, एक वो एक ही है, पर ध्यान ये रखना कि सारी की सारी आप लोगों को पोस्ट सिलेक्ट करना ही करना है, ठीक है। अपने डॉक्यूमेंट को बहुत अच्छे से चेक करना, फॉर्म भरने के बाद उसको दो तीन बार चेक कर लेना, क्योंकि एक गलती हो सकता है बहुत बड़ा नुकसान, ठीक है।
अब ये बात तो मैं बता चुका हूँ, फॉर्म जल्दी से जल्दी भर देना, जितना जल्दी हो उतना जल्दी भर देना, बाद में जाके सर्वर और पता नहीं क्या क्या ही इशू रहता है। कुछ लोगों के जो रोजगार पंजीयन है वो सबसे ज़्यादा मायने रखते हैं, अपडेट करवा लीजिएगा, प्रोफाइल अपने सॉरी रोजगार पंजीयन जो है उसको रिन्यूअल करवा लीजिएगा, फिर फॉर्म अप्लाई कर दीजिएगा, और जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी कर देना, क्योंकि बाद में आपकी जो लिंक है या फिर सर्वर डाउन, ये बड़ी समस्या रहती है, तो पहले ही कर दीजिए और अपने सेटिस्फाइड हो जाइए कि मैंने जो पोस्ट आराम से लिख लीजिए ना सारी की सारी पोस्ट की, मुझे 200 पोस्ट ये घर से ही लिख के ले गया कि मुझको इसके बाद यही चाहिए, तो उसको भी भरने में आसानी होगी, 144, 146, 145, और आपको भी ज़्यादा समय नहीं लगेगा। ठीक है, चलिए, तो अगर ऐसी कोई बात है जो मैं अभी नहीं बता पाया हूं आप लोगों को, तो आप मुझे इस वीडियो के नीचे बता दीजिए। बाकी आप लोगों की तैयारी चली रही होगी, अगर बढ़िया से तैयारी चल रही है तो बहुत अच्छी बात है। और अगर आप हमारे साथ यूट्यूब पर तैयारी करना चाहते हैं तो हमारी तीन घंटे की लगातार पटवारी के लिए स्पेशल क्लासेस चल रही है, जिसमें मैं रीजनिंग पढ़ाता हूँ, दीपक सर मैथ्स पढ़ाते हैं, विशाल सर जीके पढ़ाते हैं। शाम को पाँच बजे आपकी प्रबंधन की पूरी क्लास फ्री चल रही है कंप्लीट अजय राठौर सर द्वारा, और हिंदी कंप्लीट फ्री चल रहा है स्वप्निल प्यासी सर द्वारा। अगर आप चाहें तो हमारा कोई कोर्स परचेस कर सकते हैं, सारे ही नए कोर्सेज आपके सामने आ चुके हैं जिनमें बहुत ही धमाकेदार तरीके से क्लासेस चल रही है। ये व्यापम फाउंडेशन व्यापम की सभी एग्जाम्स की तैयारी के लिए हैं। ये पटवारी का अलग से स्पेशल बैच है। पाँच सौ निन्यानवे यहाँ पर फीस दिख रही है, बट आप सभी जानते हैं कि अभी न्यू ईयर ऑफर जो था तो इसमें आपको चार सौ निन्यानवे में ही मिल जाएगा। इसका कूपन कोड है वो अप्लाई कर लीजिएगा आप। ये रहा कूपन कोड 2023, इसको आप अप्लाई करेंगे तो इसकी जो फीस है वो कम हो जाएगी। ठीक है, और भी बहुत सारी है, कांस्टेबल के लिए है, वन रक्षक के लिए है, आबकारी के लिए है, एसआई के लिए, सबके कोर्सेज अवेलेबल हैं। ठीक है, तो अगर आप मेरे द्वारा दी गई जानकारी से अगर कोई अलग आपका प्रश्न है तो आप मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में बता दें, या फिर हमारा हेल्पलाइन नंबर मिल जाएगा आपको, आप उस पर भी हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ठीक है, आपको हर जगह वैसे हेल्पलाइन नंबर मिल ही जाता है, तो आप हमें हेल्पलाइन नंबर पर कांटेक्ट भी कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप वगैरह। ठीक है, तो हम आपका जो आ, सवाल है उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। ठीक है, I hope आपको ये बात समझ में आई होगी। धन्यवाद, जय हिंद। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, बाय बाय।